सांप के जहर मामले में Elvish Yadav को Noida Police ने गिरफ्तार कर लिया है। सांप के जहर मामले में Elvish Yadav को Noida Police ने रविवार को गिरफ्तार कर लिया और कोर्ट में पेश किया गया। YouTuber और Bigg Boss OTT विजेता Elvish को पुलिस ने मामले के संबंध में पूछताछ के लिए बुलाया था और बाद में गिरफ्तार कर लिया गया था। पुलिस के साथ Elvish का एक वीडियो भी social media पर YouTuber की गिरफ्तारी का फुटेज होने का दावा किया जा रहा है। नोएडा के Sector 51 में एक party के लिए कथित तौर पर सांप का जहर उपलब्ध कराने के लिए YouTuber Elvish Yadav सहित छह लोगों पर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम और भारतीय दंड संहिता की धारा 120 ए आपराधिक साजिश के तहत मामला दर्ज किया गया था, जो Maneka Gandhi के लोगों द्वारा एक sting operation था। जानवरों के लिए अन्य पांच को गिरफ्तार कर लिया गया और rave party में और ऐसी पार्टियों के लिए सांप खरीदने में Elvish की भूमिका की जांच की जा रही थी। फॉरेंसिक जांच में party से जब्त किए गए नमूनों में cobra और krait प्रजाति के सांपों के जहर का इस्तेमाल होने की बात सामने आई है। People for Animals ने दुर्लभ जानवरों के दुरुपयोग को उजागर करने के लिए एक sting operation किया और Elvish Yadav से संपर्क किया, क्योंकि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि उनके पास इसमें शामिल लोगों का एक नेटवर्क है। शिकायत के अनुसार Elvish ने उन्हें संपर्क प्रदान करके मदद की, जिन्होंने अंततः सांप के जहर की व्यवस्था की। Elvish ने अपने video में सांपों के साथ तस्वीरें खिंचवाईं। मामले को लेकर Elvish Yadav से कई दौर की पूछताछ की गई, लेकिन उन्होंने सभी आरोपों को खारिज कर दिया। People for Animals के sting operation में party से नौ सांप पाए गए और उन सभी की जहर ग्रंथियां हटा दी गईं। नौ में से आठ सांपों के दांत गायब थे। rave party का मामला पिछले साल 3 नवंबर का है। Party Noida Sector 51 के एक banquet hall में आयोजित की गई थी। Elvish party में मौजूद नहीं थे। YouTuber Maxtern, जिन्हें Sagar Thakur के नाम से भी जाना जाता है, की पिटाई का video वायरल होने के बाद Elvish हाल ही में एक और विवाद में फंस गए थे। Elvish के खिलाफ Gurugram में FIR दर्ज होने के बाद Elvish ने एक बयान जारी कर बताया कि उन्होंने Maxtern की पिटाई क्यों की।